Uttarakhand में UCC Bill पास हो चुका है और लगातार चर्चा का विषय बना हुआ है। आखिर क्या है ये बिल और ख़ास तौर पे इसमें जो live in relationship को लेकर के कॉन्सेप्ट बनाया गया है उसमें क्या कुछ बदलाव होने वाले हैं, यही जानने के लिए आज हम आ गए हैं भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी के जो लीगल लॉ डिपार्टमेंट है वहाँ पर हमारे साथ एक्सपर्ट वर्मा मैम है। आइए मैम से पूछते हैं कि आखिर क्या है ये बिल खास तौर पे live in relationship को लेकर के। मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद अंजलि जी। अ, अभी Uttarakhand में रिसेंटली यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू किया गया है, वो Uttarakhand स्टेट के लिए ही है। अ, ये बिल बेसिकली समाज में सभी बिना किसी भेदभाव के, जाति के आधार पर भेदभाव के बगैर सभी महिलाओं और पुरुषों के ऊपर विवाह संबंधी जो भी उनके दायित्व, कर्तव्य और अधिकार होते हैं, उन सब के संबंध में ये बिल लाया गया है। और इसमें अभी तक हमारे यहाँ पर्सनल लॉज चलते थे, जैसे हिंदू लॉज हिंदूज़ के ऊपर लागू होते थे, मुस्लिम पर्सनल लॉज मुस्लिम के ऊपर लागू होते थे। लेकिन अब यूसीसी के आने के बाद में ये पर्सनल लॉज जो हैं वो इन सब के संबंध में सभी व्यक्तियों के ऊपर एक समान रूप से लागू होंगे, चाहे वो किसी भी धर्म के हों। इस बिल में live in relationship के लिए भी प्रोविज़न किया गया है, क्योंकि आजकल के समय में आप देख ही रहे हैं अंजलि जी कि आ, समाज बहुत परिवर्तित हो गया है और युवा जो हैं कई बार सामाजिक मैरिज के सामाजिक बंधन में बंधना नहीं चाहते हैं, लेकिन वो अपनी पसंद के पार्टनर के साथ में बिना सामाजिक बंधनों और लीगल बंधनों के वो उनके साथ में रहने के लिए मतलब फ्री होते हैं और इस तरीके की रिलेशनशिप आजकल बहुत प्रचलन में है। लेकिन इन इस तरह की रिलेशनशिप के लिए अभी तक कोई ऐसा लॉ नहीं है जिसकी वजह से दोनों पार्टनर्स के बीच में कोई राइट्स और ड्यूटीज़ का रिलेशनशिप भी हो और कानून उसको बाध्य कर सके। तो अब तक कुछ केसेस ऐसे आए थे कि जब जब तक दोनों पार्टनर सहमति से रहते रहते हैं तब तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन जब वो लोग अलग होते हैं, उनका सेपरेशन होता है, तो वहाँ पर अगर उस रिलेशनशिप से कोई बच्चा हुआ है तो उसकी स्थिति क्या होगी, प्रॉपर्टी कैसे मिलेगी, उसकी आ, उसके ऊपर नेचुरल गार्जियन कौन माना जाएगा और वो अपने पेरेंट्स की प्रॉपर्टी में उसका हकदार होगा या नहीं होगा, उसकी लेजिटिमेसी क्या होगी, ये सारी चीज़ों का बहुत बड़ा प्रॉब्लम और कोई प्रश्न था। उसके साथ साथ में महिला के सेपरेशन होने के बाद में महिला, जैसे मैरिज के साथ में एक महिलाओं का है कि अगर उनको डिवोर्स उनका हो जाता है, सेपरेशन हो जाता है, तो वो अपने हस्बैंड से मेंटेनेंस प्राप्त कर सकती हैं अगर वो अपने आप को मेंटेन करने में इनकैपेबल हैं तो। तो live in relationship में ऐसी कोई प्रोविज़न जो था वो नहीं था। हालांकि कई सारे केसेस सुप्रीम कोर्ट ने, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किए थे, जिसमें कहा था कि अगर live in relationship में महिला और पुरुष रहते हैं और बाद में सेपरेशन होता है और महिला अपने आप को मेंटेन करने में असमर्थ होती है, तो live in relationship में भी पुरुष जो है वो उसको मेंटेनेंस देने के लिए बाध्य हो सकता है, तो यह होगा। तो ये केस टू केस डिफर करता है सिचुएशन सर्कमस्टांसेस के ऊपर, तो इसलिए केसेस जो है सुप्रीम कोर्ट के उसके अकॉर्डिंगली डिसाइड किए जाते हैं। लेकिन ये Uttarakhand का जो UCC Bill है, इसमें live in relationship को भी कवर किया गया है और उसमें live in relationship को ठीक उसी प्रकार से ट्रीट किया गया है, ख़ासतौर से जैसे मैरिज को ट्रीट किया गया है। जैसे मैरिज का इसमें यूसीसी में live in relationship को कंपलसरीली उन्होंने कहा है कि अगर दो पार्टनर सहमति से live in relationship में रह रहे हैं तो उनको रजिस्ट्रेशन कराना मस्ट होगा, और वो रजिस्ट्रार जो अपॉइंट किया जाएगा स्टेट की ओर से, तो वो हर आ, मतलब जिस जुरिस्डिक्शन में वो पार्टनर्स रहते हैं उस जुरिस्डिक्शन वाले रजिस्ट्रार के यहाँ वो अपना एक स्टेटमेंट देंगे, जिस स्टेटमेंट में वो इन्फॉर्मेशन देंगे कि वो किस पार्टी के साथ, किस व्यक्ति के साथ रिलेशनशिप में रह रहे हैं, उनकी कोई टर्म एंड कंडीशंस हैं क्या है, वो सारी चीज़ें बताएंगे और उसके आधार पर वो रजिस्ट्रार के पास में एप्लीकेशन एप्लीकेशन सबमिट करेंगे सहमति से। रजिस्ट्रार जो है वो डिसाइड करेगा उनकी एप्लीकेशन के तथ्यों के आधार पर कि उनको रजिस्टर करना चाहिए नहीं करना चाहिए। रजिस्ट्रार रिफ्यूज़ भी कर सकता है, उसके कुछ ग्राउंड्स हैं, जैसे पार्टनर्स जो हैं वो प्रोहिबिटेड डिग्री में ना हो, जैसे हमारे यहाँ हिंदू मैरिज एक्ट के अंतर्गत कुछ ऐसे रिलेशनशिप हैं जिसके बीच में मैरिज नहीं हो सकती, जैसे सेम माता पिता के, मतलब अगर मदर एक है और फादर अलग अलग हैं, या फिर वो मदर के साइड से और फादर के मतलब साइड से जो रिलेशंस होते हैं उनके बीच में चार पीढ़ी पांच पीढ़ी तक जो है वो मैरिज नहीं हो सकती है। तो इस तरीके के प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप जो है वो live in relationship में भी देखी जाएगी। अब तक रिलेशनशिप बनाने के लिए, live in relationship बनाने के लिए ये सारी कंडीशंस नहीं हुआ करती थी। साथ ही साथ अगर जैसे मुस्लिम उसमें पर्सनल लॉज में भी कुछ प्रोहिबिटेड डिग्री हैं कि सेम फादर के और मदर के जो, सेम मदर के जो वो हैं बच्चे हैं तो उस उनका उनकी मैरिज नहीं हो सकती। तो यहाँ पर वो प्रोहिबिटेड डिग्री देखी जाएगी। अगर प्रोहिबिटेड डिग्री में पार्टनर्स हैं तो वहाँ पर मैरिज उनका live in relationship सर्टिफाइड नहीं किया जाएगा। अगर कोअर्शन से वो उनकी सहमति ली गई किसी भी एक पार्टी को, पूरी तरह से नहीं बताया गया कि हमारा स्टेटस क्या है, उससे ज़बरदस्ती कहा जा रहा है कि तुम live in relationship में रहोगी, उसको फ्रॉडलेंट इंफॉर्मेशन दी जा रही है, गलत तरीके की इंफॉर्मेशन दे करके। जैसे मान लीजिए कि एक व्यक्ति पहले से मैरिड है और मैरिड होने के बावजूद वो किसी के साथ live in relationship में रहना चाह रहा है और उसने उस दूसरी पार्टनर को जो है ये नहीं बताया है कि हम पहले से मैरिड हैं और live in relationship में रहना चाहते हैं, तो अगर रजिस्ट्रार को ये पता चलता है कि ये फ्रॉडलेंट रिलेशनशिप फ्रॉडलेंट इंफॉर्मेशन के थ्रू ली जा रही है, ये रजिस्ट्रेशन के करवाया जा रहा है, तो वो उसको कैंसिल कर सकता है। तो ये कुछ कंडीशंस हैं जिसकी बेसिस पर रजिस्ट्रार जो है वो रिलेशनशिप का जो सर्टिफिकेशन है वो कैंसिल कर सकता है। आ, लेकिन अगर उसमें ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं है तो फिर वो तीस दिन के अंदर, जिस दिन उन्होंने अप्लाई किया उसके बाद में तीस दिन के अंदर वो उसको जो है सर्टिफिकेट दे देंगे कि they are living in the live in relationship. ये जो सर्टिफिकेशन है ये जो लोग अभी live in relationship में रह रहे हैं उनके लिए भी कंपलसरी है और जो आने वाले समय में अपनी आ, मतलब रिलेशनशिप बनाएंगे उनके लिए भी कंपलसरी है। तो ये ऐसा नहीं है कि आने वाले जो नए कपल्स आएंगे उनके लिए ही कंपलसरी है, जो लोग ऑलरेडी live in relationship में रह रहे हैं उनके लिए भी ये कंपलसरी है। तो इसलिए और साथ ही साथ उन्होंने ये भी प्रोविज़न किया है कि Uttarakhand में रहने वाले जो व्यक्ति हैं ये उन्हीं के लिए कंपलसरी नहीं है। जो लोग Uttarakhand के निवासी हैं और वो Uttarakhand से बाहर किसी जगह रह रहे हैं तो वो भी रजिस्ट्रेशन कराएंगे और उनका रजिस्ट्रेशन जिस टेरिटरी में वो रह रहे हैं वहाँ के रजिस्ट्रार से होगा। तो इस तरीके से इसका एक्स्ट्रा टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन भी होगा कि बन, मतलब जो लिविंग पार्टनर्स हैं वो उस स्टेट के रहने, Uttarakhand के रहने वाले हैं, लेकिन वो रह किसी और स्टेट में रहे हैं तो वहाँ पर उनको अपनी रिलेशनशिप को रजिस्टर कराना ज़रूरी होगा। साथ ही साथ इसमें बिल्कुल क्लियरली इस UCC Bill में कह दिया गया है कि ऐसे रिलेशनशिप से जो बच्चे होंगे वो लेजिटिमेट बच्चे होंगे, मतलब उन बच्चों की लेजिटिमेसी पर कोई क्वेश्चन नहीं होगा, वो उन्हीं मदर फादर के बच्चे कहलाएंगे। अब तक केवल कोर्ट के डिसीजंस थे इसके ऊपर, लेकिन अब ये लॉ बन गया है। तो इसलिए अब ये जो है बिल्कुल इन्होंने Uttarakhand में फाइनल कर दिया है लॉ के थ्रू कि अगर बच्चा live in relationship का रिज़ल्ट है तो वहाँ पर बच्चे के लेजिटिमेसी पर कोई क्वेश्चन नहीं हो सकता है। और जब बच्चे को लेजिटिमेट कर बना दिया गया है इस बिल के द्वारा, तो, तो वहाँ पर उसके उसी प्रकार के अधिकार अपने मदर और फादर के साथ में और उनकी प्रॉपर्टीज़ में और सब में होंगे, क्योंकि वो लेजिटिमेसी के साथ साथ उनको वो सारे अधिकार मिल जाते हैं जो अधिकार बाकी पर्सनल लॉज में उस पति पत्नी के संबंधों के बाद में जो बच्चे होते हैं उनको मिलते हैं। तो बच्चों के ऊपर वो कंट्रोवर्सी जो अब तक थी कि लेजिटिमेट होंगे नहीं होंगे, और कोर्ट के डिसीजन के द्वारा ही कहा गया था कि वो लेजिटिमेट होंगे, कोई लॉ नहीं था एज सच, तो अब वो लॉ uttarakhand government ने बना दिया है। एक अच्छी पहल है जिससे बच्चों के मतलब, क्योंकि अगर आज भी हमारे समाज में क्वेश्चन उठता है कि अगर माता और पिता मैरिड कपल नहीं हैं तो उनसे उत्पन्न जो संतान होती है उसको अच्छी नज़रों से नहीं देखा जाता है, नाजायज़ टाइप के वर्ड उसके लिए यूज़ किए जाते हैं। तो अब वो चीज़ जो है वो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो Uttarakhand का UCC Bill है वो ये कहता है कि ऐसे बच्चे जायज़ होंगे, लेजिटिमेट होंगे, और लेजिटिमेट होने की वजह से उनके वो सारे ही अधिकार होंगे अपने माता पिता के रिगार्डिंग, जो अधिकार उनको बाकी पर्सनल लॉज में अपने एक विवाहित माता पिता के बच्चों की तरह जन्म लेने से होते हैं। तो वो एक कंट्रोवर्सी इस बिल से ख़त्म हो जाएगी Uttarakhand स्टेट में। साथ ही साथ उन्होंने मेंटेनेंस का अधिकार दिया हुआ है पत्नी को कि पत्नी मीन्स की जो दूसरी पार्टनर है, अगर वो डिज़र्टेड मतलब उनका सेपरेशन होता है कुछ समय के बाद में, तो वो उस अपने पार्टनर से जो है वो मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है, और मेंटेनेंस ठीक उसी तरह से मिलेगा जैसे कि एक विवाहित पत्नी को मिलता है, तो उस तरह से वो मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है। इसी की तरह से जैसे यूसीसी में कहा गया है, डिवोर्स के लिए प्रोविज़न किया गया है कि जो विवाहित कपल होगा वो अप, अगर अपने विवाह को ख़त्म करना चाहता है तो उसको डिवोर्स का अधिकार होगा। तो यहाँ पर जो live in relationship वाला जो कपल है वो अगर साथ साथ मतलब जब तक रहते हैं तब तक ठीक है, लेकिन अगर वो सेपरेट होना चाहते हैं तो अगेन उन्हें रजिस्ट्रार को इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी कि अब हम सेपरेट होना चाह रहे हैं। तो इसमें दोनों में से कोई भी एक पक्षकार जो है वो रजिस्ट्रार को एप्लीकेशन देना दे सकता है कि अब हम इस रिलेशनशिप में, अब मैं इस रिलेशनशिप में नहीं रहना चाहता हूँ, नहीं रहना चाहती हूँ। रजिस्ट्रार जो है वो ऐसी इंफॉर्मेशन दूसरे पार्टी को प्रोवाइड करेगा कि भाई अब आपका जो है रिलेशन पार्टनर आपके साथ रिलेशनशिप में नहीं रहना चाहता है, तो उसके बाद में अगर वो सेटिस्फाइड है और वो तब फिर वो उनकी उनका जो रिलेशनशिप है वो वहीं पर ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके के प्रोविज़न जो हैं वो यूसीसी में किए गए हैं live in relationship में रहने वाले कपल्स के लिए। अभी तक इस पर केवल कुछ कोर्ट डिसीजंस ही थे, तो ये एक पहल है, शुरुआत है Uttarakhand government के द्वारा कि इस संबंधों को मतलब जो विवाह के अतिरिक्त जो संबंध हैं, जो कपल जो हैं वो विवाह के संबंधों में नहीं बंद करके इस तरीके के live in relationship में रहना चाहते हैं, वो रह सकते हैं, लेकिन उनकी इंफॉर्मेशन जो है वो गवर्नमेंट के पास में होनी चाहिए। और अगर वो इन्फॉर्म नहीं करते हैं तो वहाँ पर उनकी रिलेशनशिप वैलिड नहीं मानी जाएगी। और इस तरीके की रिलेशनशिप को इस UCC Bill के अकॉर्डिंगली उस उसका कोई भी क्लेम किसी भी पार्टी का फिर वो उसमें नहीं बनता है। तो इसलिए यहाँ पर एक अच्छी पहल है मुझे लगता है। हालांकि और भी कई सारे इश्यूज़ इसमें होने चाहिए, बहुत थोड़े प्रोविज़न किए हुए हैं, क्योंकि शायद गवर्नमेंट का ये आ, मतलब इच्छा होगी कि उनको वो मैरिज के रिलेशनशिप की बॉन्डिंग को ही ज़्यादा वो महत्व दें। लेकिन फिर भी इस तरीके के जो समाज में आजकल के प्रचलन में जो संबंध हैं उनको भी लेजिटिमेट करने का इन्होंने प्रयास किया है। तो मेरे ख्याल से एक अच्छी शुरुआत है और आगे इस पर और भी अधिक ध्यान दिया जाएगा और भी जो ड्यूटीज़ और राइट्स की बात होगी वो और इलेबोरेट किए की जाएगी। मुझे लगता है कि और भी प्रदेशों में इस तरीके की पहल की जानी चाहिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद मैम हमसे बात करने के लिए। तो आपने यकीनन पूरा आपको समझ में आएगा, क्योंकि मैम ने एक एक पहलुओं पर बारीकी से सभी पॉइंट्स रख दिए हैं और सारे पॉइंट्स क्लियर कर दिए हैं कि आखिर जो UCC Bill है उसमें जो live in relationship है उसमें दोनों साइड्स यानी लड़का और लड़की के पक्ष से क्या कुछ इस रिश्ते को मजबूती मिलेगी, किस तरह से पंजीकरण कराना होगा और पंजीकरण के बाद क्या कुछ होगा और किसको कितने अधिकार इसमें मिलेंगे और इससे उत्पन्न होने वाली जो संतान है उसको क्या अधिकार इससे मिलेंगे। तो एक तरह से बड़ी पहल सरकार की ओर से की गई है और जिस पे हम आपसे ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने की कोशिश कर रहे हैं। तो यकीनन ये जानकारी भी आपको पसंद आई होगी। तब तक जुड़े मेरे साथ। मैं लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत, न्यूज़ 18।